हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। और मैं आशा करता हूं कि सभी बच्चों ने अपना अपना Status चेक किया होगा और बहुत सारे बच्चों के Status हैं जो कि Verified हो गए हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनका Status Verified नहीं हुआ है और बच्चे मेरे पास सारी चीज़ों को सेंड कर रहे हैं, सर मेरा अभी तक क्यों नहीं Verified हुआ है, क्या रीज़न है और कब तक Verified होगा। जैसा कि हो सकता है अगर आपका भी Status दिखा रहा होगा, अगर यहाँ पर जैसा कि मैंने एक स्टूडेंट्स का ओपन किया है, यहाँ पर आपको देख सकते हैं छाप तारीख की बात करें तो दस दो दो हज़ार तेईस यानी कि आज की डेट में ही इन्होंने सेंड किया मेरे पास। और इन्होंने यहाँ पे ये दिखाया कि यहाँ पे देख सकते हैं आप कि अभी भी response pending by P F M S दिखा रहा है। हो सकता है कि आपके Status में किसी अलग तरीके की समस्या होगी तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि सभी बच्चों का रिप्लाई दूं कि क्या दिक्कतें आ रही हैं। अदरवाइज अब जो जितने भी दिक्कतें हैं, मतलब कि जितने भी तरीके की प्रॉब्लम्स हैं, सबके बारे में आप सभी बच्चों को बता दिया गया है। कुछ बच्चे ये भी कह रहे थे सर मेरा जो यहाँ पे अटेंडेंस परसेंटेज है ये कम है, यानी कम का मतलब क्या है कि कई बच्चों का साठ परसेंट हो गया है, कई बच्चों का पचास परसेंट हो गया है। और अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट रूल्स यानी कि गवर्नमेंट के नियम के अनुसार यहाँ पे जो आपका अटेंडेंस परसेंटेज है वो सेवेंटी फाइव रहना चाहिए या फिर सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर रहना चाहिए, तभी आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी। ठीक है, अगर बाई चांस हो सकता है कई बच्चों का जीरो जीरो भी अटेंडेंस परसेंटेज में किसी कारणवश शो होता है, तो इसके लिए एकमात्र solution है ऑनलाइन, आप इसके लिए कुछ नहीं कर सकते। ये आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो कॉलेज है वो कितना आपका अटेंडेंस परसेंटेज फिल करके आगे की ओर यानी कि डी डब्ल्यू लेवल पे फॉरवर्ड करता है। ठीक है, तो ये आपसे आपके अगर आपका डाटा गलत भी हो गया होगा इसमें, अगर बाई चांस हो सकता है कॉलेज से मिस्टेक हो गई होगी, तो आप कॉलेज से बात करेंगे तो कॉलेज डी डब्ल्यू ओ लेवल पे यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे फिर से इसको फॉरवर्ड कर देगा। तो इसके लिए आपको, आपको कॉलेज से बात करनी पड़ेगी। ठीक है, यहाँ पे देखिए मेन चीज़ है, यहाँ पे जो यहाँ पे response pending by P F M S दिखा रहा है, या फिर सीधे कर लीजिए कि अभी तक इनका जो फॉर्म है वो पेंडिंग ही दिखा रहा है, Verified नहीं है। तो क्या रीज़न है? सबसे पहले तो जो, जो सबसे पहला रीज़न है, अगर आपने करेक्शन कराया है, सपोज कीजिए कि जो आपका पोर्टल खुला था उन्नीस से लेकर के सत्ताईस तारीख तक, तो अगर आपने करेक्शन वगैरह कराया है तो अभी भी आपका अपडेट नहीं हुआ होगा, यानी कि अभी कह लीजिए कि आपका रिस्पॉन्स दिखाएगा, पेंडिंग दिखाएगा। पेंडिंग क्यों दिखाएगा? आपने कॉलेज में सबमिट किया, आप कॉलेज से डी डब्ल्यू ओ यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे विकास भवन आपके जाएगा, तो वहाँ पे भी कुछ समय लगता है जब आपका फॉर्म देखा जाएगा वहाँ पे, फिर वहाँ से Verified किया जाएगा, देखा जाएगा कि हाँ सारे डाटा जो आपने करेक्शन किए हैं सही है या फिर नहीं। तो इसमें थोड़ा सा समय लगता है, हो सके कि पंद्रह दिन बीस दिन अभी और लग जाए, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो आपका Verified हो जाएगा। कुछ बच्चे ये भी कह रहे थे कि सर मेरा तो पहले से ही मेरा मतलब सारी चीज़ें सही थी और मेरा फिर भी अभी पेंडिंग दिखा रहा है। तो हो सकता है अगर आपने मान लिया कि जो बैंकिंग की समस्या थी, बहुत सारे बच्चे करेक्शन नहीं कराए हैं, लेकिन जो बैंकिंग की समस्या थी ई के वाई सी वगैरह आपने कराया था, उसके चलते ये पेंडिंग अभी दिखा रहा होगा, तो वो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल से जल्दी Verified हो जाएगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज हो सकता है कुछ बच्चे ये भी कह रहे थे कि सर मेरा तो सात नवंबर के पहले ही मेरा सारा डाटा सही कर दिया गया था और मेरे में भी यही समस्या आ रही है कि अभी भी पेंडिंग दिखा रहा है। तो आपके पेंडिंग दिखाने का मतलब है कि उन बच्चों के जो भी बच्चे ये कह रहे थे कि मेरा सात नवंबर से पहले का है, तो उनके डाटा में कुछ ना कुछ मिस्टेक्स होंगे, जैसा कि इनरोलमेंट नंबर, रोल नंबर की समस्या आ रही थी। तो सभी बच्चों का लगभग अपडेट हुआ तो सही हो गया, जैसे कि मैं आपको जानकारी देते रहता हूँ कि हाँ अपडेट हुआ है, बच्चे चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए अपना अपना। लेकिन कुछ बच्चों का रियल में यानी कि सही में गलत था वहाँ पे डाटा, तो अब सही में गलत था तो उसलिए वो आपका पेंडिंग का पेंडिंग ही रह जाएगा और डायरेक्टली एक बार क्या लिख के आएगा, रिजेक्टेड बाय डी डब्ल्यू, यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल से आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद ही मतलब मौका दिया गया था आपको कि हाँ करेक्शन वगैरह कर लीजिए। तो कुछ बच्चे चूँकि करेक्शन की डेट उनको मालूम ही नहीं थी, करेक्शन वगैरह भी नहीं कर पाए थे और जाहिर सी बात है पूछ रहे हैं कि डेट बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि स्कॉलरशिप से रिलेटेड हर एक प्रकार के ऑफिशियल और ऑथेंटिक अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन रहेंगे और चैनल को खास करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस किए रहेंगे। और चूँकि आपकी स्कॉलरशिप की राशि का मामला है और जो बच्चे आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं या फिर कह लीजिए कि पैसे की कमी होती है तो उनको काफ़ी दिक्कत होती है। अगर उनको स्कॉलरशिप की राशि नहीं आती है तो काफ़ी ज़्यादा दुविधा में फंस जाते हैं वो। और जाहिर सी बात है दुविधा होगी भी कि बच्चे उसी के हिसाब से मतलब कि स्कॉलरशिप की राशि से ही अपने आगे की फ़ीस वगैरह जमा करते हैं। तो बहरहाल ये उनकी गलतियाँ वगैरह होती हैं, मैं आपको अपडेट देते रहता हूँ। अब आप करेक्शन अगर उन्नीस से लेकर के सत्ताईस के बीच में नहीं कराए हैं, अगर आपका डाटा गलत था तो वो आपकी जिम्मेदारी बनती है, वो आपकी गलती है। अब जाहिर सी बात है जब डाटा गलत है तो गवर्नमेंट, और इस बार की बात करें तो रूल वगैरह काफ़ी स्ट्रिक्ट हो गए हैं। आप पास होने चाहिए, पास के बावजूद आपका अटेंडेंस परसेंटेज जो है वो सेवेंटी फाइव या फिर उससे ऊपर रहना चाहिए। अदरवाइज बहुत सारे रूल्स वगैरह चेंज होते रहते हैं। अगर आप डायरेक्ट एडमिशन लिए हैं तब भी आपकी स्कॉलरशिप की राशि नहीं आएगी। अदरवाइज काउंसलिंग के थ्रू आए हैं, एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं, काउंसलिंग के थ्रू आए हैं, किसी भी कोर्सेज की बात हो रही है तो उसमें आपका काउंसलिंग के थ्रू आए हैं तभी आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी। काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन लिए हैं तभी आपकी स्कॉलरशिप की राशि आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। तो ये रूल्स वगैरह हैं यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के चेंज होते रहते हैं। अदरवाइज मैं आपको सारी चीज़ें लाइव करके दिखा रहा हूँ। तो इनका भी इन्होंने भी करेक्शन वगैरह किया था, तो करेक्शन किया है अगर आपने तो अभी आपको थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। कम से कम हो सकता है अभी मैंने आपको शुरू में भी कहा कि दस से पंद्रह दिन अभी आपको धैर्य रखना होगा। और उसके बाद से अभी आपने लगभग एक दो दिन पहले देखा होगा कि मैंने इन्फॉर्मेशन दी थी स्कॉलरशिप को लेकर के कि हाँ आपकी स्कॉलरशिप की फर्स्ट शिफ्ट की राशि के लीजिए कि आना अब स्टार्ट हो जाएगी। लगभग चार पाँच दिन में इसके प्रोसेस अब लगभग स्टार्ट ही है, चार पाँच दिन में हो सकता है कि आप सभी बच्चों के बैंक अकाउंट में आपकी स्कॉलरशिप की राशि आ जाए। तो बहरहाल वो तो मैं आप, आपको आप सभी बच्चों को सारी चीज़ें अपडेट करते रहूँगा, आप एक्टिव जरूर रहेंगे। और चूँकि आपके बैंक में आएगा तो आपको मालूम चल जाएगा, लेकिन कभी कभी मैसेज वगैरह नहीं आता है तो मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा कि हाँ बच्चों की स्कॉलरशिप की राशि आ गई है, जा करके चेक कर लीजिए, बैंकिंग के थ्रू चेक कीजिए या फिर ऑनलाइन तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कीजिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो I hope कि आपके सारे कन्फ्यूजन का सारे डाउट्स वगैरह क्लियर हो गए होंगे। और भी कोई डाउट्स हो आपके Status को लेकर के तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, सारी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। अदरवाइज आप जा करके टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।